सैम अपने माता पिता के साथ रहता था। गरीब होने के कारण सैम एक छोटे स्कूल में पढ़ता था। सैम बचपन से ही पढ़ाई में कमजोर था, लेकिन उसे football खेलना बहुत पसंद था। रोज स्कूल की छुट्टी होने के बाद वो ग्राउंड में football खेलते बच्चों को देखता। एक दिन स्कूल से छुट्टी के समय सैम ग्राउंड में football खेलते बच्चों को देख रहा था। तभी उसके पास एक football आती है।
हे सैम, हमारी football देना। अरे देख क्या रहे हो, जल्दी दो यार।
सैम football को एक जोर से लात मारता है। football सीधा गोल नेट में जाकर गिरती है। उसके इस गोल को देखकर सारे बच्चे दंग रह जाते हैं।
उत्तरी, तुमने इतनी दूर से भी गोल कैसे कर दिया यार?
अमन को लगता है कि शायद तुक्के में गोल हो गया होगा, इसीलिए वो उसे दोबारा गोल करने के लिए कहता है। सैम दोबारा से गोल कर देता है।
गजब, क्या तुम हमारी टीम में आना चाहोगे?
उसके बाद सैम उनकी टीम में शामिल हो गया। football खेलकर जब सैम अपने घर गया तो उसके पिता ने उसको बुलाया और कहा।
तुम आज स्कूल में खेल कर आए हो, कपड़ों की क्या हालत बनाकर रखी है तुमने। मैं यहाँ दिन रात मेहनत करके तुम्हारे स्कूल की फीस भरता हूँ, आखिर तुम्हारा पढ़ने में मन क्यों नहीं लगता?
उस दिन सैम के पिता उसे बहुत डांटते हैं। अगले दिन सैम का टूर्नामेंट होता है, लेकिन सैम खेलने नहीं जाता। सैम को ना देखकर अमन उसे ढूंढने क्लास में जाता है।
सैम, सैम कहाँ हो? ओह, तुम यहाँ बैठे हो। तुम्हें पता है ना कि आज हमारा football टूर्नामेंट है? क्या बात है, तुम काफी उदास दिख रहे हो।
फिर सैम ने अमन को वो सारी बातें बताई जो उसके साथ हुई।
देखो अमन, लोग तुम्हारे बारे में क्या सोचते हैं उससे फर्क नहीं पड़ता। तुम क्या हो इससे फर्क पड़ता है। तुम पढ़ाई में अच्छे नहीं हो तो क्या हुआ, तुमसे अच्छा football यहाँ कोई नहीं खेलता। पूरी क्लास में सिर्फ एक बच्चा फर्स्ट आता है। इसका मतलब ये तो नहीं कि बाकी सारे बच्चे बेकार हैं। हर किसी के अंदर कोई ना कोई हुनर छिपा होता है।
उसकी बातें सुनकर सैम खड़ा हो जाता है।
हाँ, मैं ज़रूर खेलूंगा और जीतूंगा भी।
उस दिन टूर्नामेंट में सैम ने सबसे ज्यादा गोल किए। उसके लाजवाब खेल को देखकर उसे मैरी जॉन कॉलेज ने अपने ग्रुप में ले लिया। सैम ने अपनी मेहनत से कॉलेज टूर्नामेंट भी जीत लिया। उसके बढ़िया खेलने की वजह से 15 साल की उम्र में ही उसे इंटरनेशनल टीम में कर दिया गया। एक दिन सैम अकेले ग्राउंड में बैठा था। उसको अकेले देखकर अमन वहां आया और सैम के पास बैठ गया।
क्या हाल है चैम्प?
तुम्हें तो पता ही है, मुझे इंटरनेशनल टीम के लिए चुना गया है। अब इसके लिए मुझे घर छोड़कर टीम के साथ रहना पड़ेगा। लेकिन पिताजी तो अब लगता है मेरा सपना अधूरा ही रह जाएगा।
इतना कहकर सैम वहां से चला गया। सैम अपने घर जाता है।
सैम इधर आओ,
जी जी पिताजी।
तुम्हें ये चाहिए था ना, ये लो। और हाँ, ये लो तुम्हारे लिए football खेलने वाले जूते।
सैम को अपनी आंखों पर भरोसा ही नहीं होता।
बेटा, सभी माँ बाप की तरह मैं भी यही चाहता था कि तुम पढ़ो लिखो और डॉक्टर या इंजीनियर बन जाओ। मैं तुम्हारे हुनर को बस एक खेल समझता था, लेकिन आज तुमने साबित कर दिया कि हुनर दिखाने के लिए पैसों की जरूरत नहीं होती।
सैम की आंखों में आंसू आ जाते हैं और वो अपने पिता के गले लग जाता है।
और फिर अपना सामान लेकर वहां से हमेशा के लिए चला जाता है। सैम ने इंटरनेशनल मैच जीतने के लिए कड़ी मेहनत की और उसने इंटरनेशनल मैच में सबके छक्के छुड़ा दिए। उसके बाद सैम ने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा। सैम को उसकी लगन और मेहनत की वजह से फीफा वर्ल्ड कप के लिए चुना गया। वर्ल्ड कप जीतने के बाद एक दिन बड़ी सी गाड़ी में सैम अपने घर वापस आता है। अपने टूटे फूटे घर को बाहर से देखकर वो अपना बचपन याद करता है। सैम घर के अंदर जाता है और अपने पिता को बुलाता है।
पिताजी, पिताजी कहाँ हो?
कौन है? सैम?
हाँ पिताजी, मैं हूँ।
भगवान देखो सैम आया है। तुम तो जवान हो गए हो, 10 साल बाद आ रहे हो। आज पूरा देश तुम्हें जानता है। मुझे तुम पर गर्व है बेटा।
इन सबका श्रेय आपको और मेरे दोस्त अमन को जाता है।
सैम शहर में एक बड़ा सा महल बनवाता है और अपने परिवार के साथ खुशी से रहता है। खड़गपुर नामक गांव में मोहन नाम का एक आदमी रहता था। मोहन मजदूरी करके अपना गुजर बसर करता था। वह काफी कमजोर था, इसलिए कई बार उसे कोई काम नहीं देता था।
शायद आज कोई काम मिल जाए।
मोहन बाजार जाता है। उसे बाजार में एक बैलगाड़ी पर अनाज की बोरियां दिखती हैं। मोहन उस बैलगाड़ी के पास जाता है।
अरे भाई, कोई है क्या?
उसकी आवाज सुनकर वहां एक आदमी आता है।
क्या हुआ, क्या चाहिए तुम्हें?
मैं एक मजदूर हूँ साहब, कल से कुछ नहीं खाया मैंने। मैं आपका ये सारा अनाज आपके गोदाम में पहुँचा दूंगा। चाहे तो आप मुझे केवल एक वक्त के खाने के पैसे ही दे देना।
मोहन दया भरी आवाज में कहता है।
भार उठा पाएगा?
जी, मैं उठा लूंगा।
ठीक है, सारी बोरियां ले आ।
मोहन एक एक करके बोरियां अपने कंधे पर लाद कर ले जाता है और गोदाम में रख देता है। काफी भार उठाने के बाद मोहन और बोरियां लेकर जाता है, लेकिन भूखा रहने की वजह से उसे चक्कर आ जाते हैं। मोहन बोरी लेकर रास्ते में ही गिर जाता है और बोरी फट जाती है। बोरी के फटने से उसके अंदर का सारा अनाज बाहर गिर जाता है।
अरे अरे अरे, ये क्या कर दिया तूने? तेरा सत्यानाश हो, सारा अनाज गिरा दिया मेरा।
वो आदमी मोहन को मारने लगता है और कहता है,
तूने मेरा इतना सारा नुकसान कर दिया, दफा हो जा मेरी नजरों से।
वो आदमी मोहन को धक्के मारकर भगा देता है। गिरने की वजह से मोहन के पैर की उंगली में और घुटनों में चोट लग जाती है, जिसके कारण उसमें से काफी खून भी बह रहा था। मोहन लंगड़ाता लंगड़ाता जाने लगता है। घर के रास्ते में जाते हुए उसे एक हाथी का बच्चा दिखाई देता है। मोहन उसे अनदेखा करके वहां से आगे चल देता है। मोहन चलते हुए पीछे मुड़कर देखता है तो उसे वही हाथी का बच्चा दिखाई देता है।
अरे ये तो मेरे पीछे पीछे ही आ रहा है।
मोहन हाथी के बच्चे के पास जाता है और कहता है,
तुम मेरे पीछे क्यों आ रहे हो? मेरे पास तुम्हें खिलाने के लिए कुछ नहीं है। मैंने खुद कल से कुछ नहीं खाया है।
हाथी का बच्चा अपनी सूंड से मोहन की चोट को सहलाता है और मोहन की चोट बिल्कुल ठीक हो जाती है।
ये तुमने कैसे किया? तुम तो चमत्कारी हो, एक जादुई हाथी। तुमने सही कहा, मैं एक जादुई हाथी हूँ।
अरे तुम तो इंसानों की तरह बोलते हो, ऐसा अजूबा मैंने अपनी जिंदगी में पहली बार देखा है।
हाथी का बच्चा जादू से बड़ा हो जाता है और अपनी सूंड से मोहन को उठाकर अपनी पीठ पर बैठा लेता है। हाथी उसे उसके घर पर ले जाता है।
भूख लगी है, कुछ खाने का मन कर रहा है।
हाथी जादू से एक बाल्टी में गन्ने का जूस और बहुत तरह के पकवान ले आता है
ये लो दोस्त, तुम भी खाओ पियो।
और दोनों मिलकर खूब जूस पीते हैं और स्वादिष्ट पकवान खाते हैं।
इससे पहले मैंने इतना स्वादिष्ट खाना कभी नहीं खाया।
फिर हाथी मोहन के ऊपर अपनी सूंड से जादू करता है। जादू होते ही मोहन का शरीर बड़ा हो जाता है। वो पहले से ज्यादा तंदुरुस्त और सुंदर हो जाता है।
मैं तो पहले से ज्यादा अच्छा हो गया। दोस्त, अब कैसा लग रहा है? बहुत ही बढ़िया। ये क्या हाल बना रखा है तुमने अपने घर का? आओ जरा इसकी मरम्मत करते हैं।
हाथी अपनी सूंड से जादू करता है और मोहन के टूटे फूटे कच्चे घर को एक बड़े से बंगले में बदल देता है और उसके आंगन में बहुत सारे केले के पेड़ और तरह तरह के पेड़ पौधे लगा देता है।
ये लो, तैयार हो गया। अब लग रहा है ना घर। अरे ये क्या, तुम्हारे कपड़े तो अभी भी फटे पुराने हैं, ये कुछ जच नहीं रहे।
हाथी जादू करता है और मोहन के कपड़ों को बदलकर उसे नए सूट बूट पहना देता है।
तुम्हारे मुझ पर इतने सारे एहसान, तुम्हारा शुक्रिया अदा कैसे करूं मेरे दोस्त? अरे ये क्या बात हुई, दोस्त भी कहते हो और एहसान की बात भी करते हो। ईश्वर अगर किसी को दुख देते हैं तो बदले में उसे सुख भी देते हैं। अब तुम खुशी खुशी अपना जीवन व्यतीत करो।
तुम बहुत अच्छे हो दोस्त।
अच्छा दोस्त, अब मेरे जाने का वक्त आ गया है। तुम्हें जब भी मेरी जरूरत पड़े मैं आ जाऊंगा।
हाथी और मोहन एक दूसरे को देखते हैं और फिर हाथी जादू से गायब हो जाता है।
तुम सिर्फ जादुई हाथी नहीं, फरिश्ता हो मेरे लिए।
एक शहर में जुम्मन काका अकेले रहते थे और उनके घर के बगल में चार लड़के रहते थे, नितिन, राहुल, पंकज और शकील। एक दिन जुम्मन काका घर के अंदर सो रहे थे कि अचानक शोर आने से उनकी आंख खुल गई।
ओए रुक रुक, तुम दोनों गेट के उस तरफ जाओ, आज छोड़ेंगे नहीं इसे।
हाँ?
रुको रुको, कोई गोली मत चलाना, वो मुझे दिख नहीं रहा।
अरे बाप रे, ये तो गोली बंदूक लेकर आए हैं।
अरे बम फेंक के मार दूं क्या? वो बेड के पास ही होगा।
क्या बम? अरे हमको क्यों मारना चाहते हो? हम तुम्हारा क्या बिगाड़े हैं?
अरे यार रुको, मैं बम मारकर पूरा घर ही उड़ा देता हूँ।
अरे देवा रे देवा, लगता है आज अपना आखिरी दिन है।
एक काम करते हैं, चारों एक साथ घर के अंदर घुसते हैं और एक साथ गोली चलाते हैं। चलो
चलो
चलो।
जुम्मन काका चादर ओढ़कर बेड पर लेट जाते हैं।
अरे नहीं नहीं, हमको नहीं मारो, हमको नहीं मारो।
यस, मार दिया उसे।
जुम्मन चाचा इधर उधर देखते हैं तो उन्हें कोई दिखाई नहीं देता।
अरे हम तो बच गए, हम तो बच गए, कुछ नहीं हुआ हमको। लगता है हमला बगल वाले घर में हुआ था।
जुम्मन काका देखने के लिए अपना गेट खोलते हैं। गेट खोलते ही वो देखते हैं कि पड़ोस के बच्चे उनके घर के बाहर बैठकर फोन में गेम खेल रहे थे।
अरे तुम लोग इधर, तुम लोगों ने सुना क्या? अभी गोली चल रही थी,
क्या क्या आप भी? अरे कोई गोली वोली नहीं चल रही थी, ये तो हम गेम खेल रहे थे फोन में।
गेम खेल रहा था।
हाँ ये देखो, winner winner chicken dinner.
Jumman काका अंदर जाते हैं और एक डंडा लेकर आते हैं। उनके हाथ में डंडा देखकर सभी बच्चे भाग जाते हैं।
कुत्ता रुको, भागते किधर हो? अरे ऐसे गेम खेलते ही क्यों हैं? तुम्हारी वजह से फेफड़े मुंह में आ गए मेरे। अभी थोड़ी देर और रुकते तो गुर्दे में हार्ट अटैक आ जाता मेरे।
वो चारों हंसते हुए वहां से चले जाते हैं। अगले दिन जुम्मन काका को फिर शोर सुनाई देता है। इस बार वो खिड़की खोल कर देखते हैं, वो चारों लड़के पेड़ के नीचे बैठकर गेम खेल रहे होते हैं।
अरे नितिन, शकील, पंकज, तुम सब सुबह सुबह आगे दिमाग खराब करने।
यस यस यस, 4 मार दिए मैंने।
तभी वहां पर पंकज की मम्मी आ जाती है।
अरे ओ निकम्मे, दिन भर फोन में मर्डर ही करता रहियो। चल अब स्कूल का काम भी कर ले।
हद है यार, कुछ ऐसे गेम भी नहीं खेलने देता।
ये कहकर वो चला जाता है। जुम्मन काका नितिन के पास जाते हैं और कहते हैं,
बच्चों, ये जो तुम दिन भर गेम खेलते रहते हो ना, ये सही नहीं है। फोन में गेम खेलना गलत नहीं है, पर हद से ज्यादा गेम खेलना गलत है।
काका हम तो अभी अभी खेल रहे हैं और वैसे भी छुट्टियां हैं, तो हम क्या करें बताओ।
जब मैं तुम्हारी उम्र का था तो बहुत शरारत और उछल कूद करता था, अपने दोस्तों के साथ भागता दौड़ता रहता था। तुम्हें भी ऐसे ही खेल खेलने चाहिए, इससे तुम्हारा शरीर मजबूत और सही रहेगा। वरना बैठे बैठे खेलकर तुम्हारा दिमाग और शरीर दोनों खराब हो जाएंगे, समझे कि नहीं?
हाँ समझ गए काका।
ये कहकर वो तीनों भी वहां से चले जाते हैं। एक दिन शकील बाहर घूम रहा था, तभी उसने देखा कि पंकज रोड पर चलते हुए गेम खेल रहा है और उसके सामने से गाड़ी आ रही है।
पंकज, पंकज,
पंकज के ना सुनने पर शकील भागते हुए जाता है और उसे गाड़ी में लड़ने से बचा लेता है।
बाल बाल बच गए तुम आज। अरे तुम्हें नहीं पता क्या, हमें कभी भी रोड पर चलते हुए फोन में गेम खेलना या गाने सुनने जैसा काम नहीं करना चाहिए।
फिर शकील ने पंकज को वो सारी बातें बताई जो जुम्मन काका ने उन्हें बताई थी।
तुम सही कह रहे हो, मुझसे गलती हो गई। आज के बाद मैं दोबारा ऐसी गलती नहीं करूंगा।
अगली सुबह फिर पबजी गन की आवाज आती है।
मारो मारो, गोली चलाओ, वो भाग रहा है।
ये कभी नहीं सुधरेंगे। पता नहीं ऐसा क्या है इस गेम में जो हम बूढ़ों को नहीं दिखता।